जार्खन की राजनीतिक हालात पर चर्चाओं का दौर जारी है मुक्यमंत्री खुद राजेपाल से मिलकर स्थितिस्पष्ट करने की बात कह चुके है बावजूद अब तक पत्थर खनन लीज आवंटन मामले को लेकर निर्वाचन आयोग द्वारा आये मंतव्वे को सार्वजनिक नहीं किया गया है ऐसे में जार्खन मुक्ति मूर्चा हर मूर्चे पर लड़ाई लड़ने की तैयारी में है तो वहीं भाजपा का हेमन सरकार पर हमलाद जारी है जार्खन मुक्ति मूर्चा का मानना है कि जे में सीधे लोगों की पार्टी है लेकिन जिस तरह से उहापो की स्थिती बनी हुई है पार्टी हर मूर्चे पर चाहे वह पार्लियमेंटरी सिस्टम, जिडियोश्यरी या डेमोक्रेटिक स्ट्रगल पर लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है भारती जनता पार्टी धमकी भरे लहजे में बात कर रही है अगर राजभवन से संरक्षन नहीं मिलेगा तो लोकतंत्र कैसे बचेगा बीजेपी और राजसू जैचंद और मीर जाफर की जोड़ी है यह दोनों पार्टियां साजेश रस्ती दिख रही है हाजपा का कहना है कि भ्रष्ट आचार के मावलों की प्रती मुख्यमंत्री का नजरिया अपनी सुविधा अनुसार बदलता रहता है एक और विराजभवन और इलेक्षन कमिशन के पास घूम घूम कर गुहार लगा रही है कि उनके माइन्स लीज के भ्रष्ट आचरन वारे मुद्दे पर फैसला जल्दी आए लेकिन दूसरी और अर्बो रुपे के मनी लांडरिंग के मामले में और लोगपाल में आयस एधिक संपत्ती मामले में उनकी लीगल टीम पूरी कोशिश कर मामले को टालने का प्यास कर रही है देगे मानिय मुख्यमंत्री जी अपने कन्वीनियन्स के अनुसार समयधानिक संस्थाओं का उप्योग करते हैं एक तरफ उनके खिलाफ जो शेल कंपनी हैं उनके करीबी लोगों के खिलाफ अर्बो रुपे की मनी लॉंगरिंग का जो मामला है वो सर्वोच नियाले में लंबित है उस पर अंतिम फैसला आना है लेकिन वहां मानिय मुख्यमंत्री जी ये जाकर नहीं कहते कि इसमें फैसला जन्दी आना चीए कानिक संस्ताओं गवर्नर के पास एलेक्शन कमिशन के पास केद्र में नेताओं के पास घूम घूम कर कहते हैं कि साब इसमें जल्दी फैसला आना चाहिए तो मानियों मुख्यमंत्री जी एक ही तरह के मामलों में दो अलग अलग तरह के इस तरह की विचारधर आपकी क्यो अज़ोटी कर देता हैं बहराल हेमन सरकार की मुश्किलें कम होती नहीं देख रही है क्योंकि मुख्यमंत्री की सदस्यता पर असमंजस की स्थिती अब भी बरकरार है ऐसे में जेमिम राजिपाल से गुहार लगा रहा है तो वहीं विपक्ष हेमन सरकार को लोगपाल में आ झाल झाल